हेलो एव्रिवान एड वेलकम डू क्रियेटरिक्स यूट्यूब चैनल माइडिया फ्रेंड्स आम बैक अगे इन विद अनधर एपिसोड ऑफ लर्न इंजिनियरिंग और इस बार हम लेके आ गए हैं बिटा एपिसोड नंबर 47 जिसमें हम बात करने वाले हैं कि जो रोड पे लाइट्स रहती हैं आपने देखा वहना स्ट्रीट पे जहां पे वहिकल्स हमारे चलते हैं वहां रोड पे लाइट्स लगी रहती हैं विच हेल्प शोदा पात है ना तो हमें पात दिखता है सडक दिखती है उन लाइटों की मदद से और वीकेंड ड्राइव सेफली तो व लिए शौर्ट रहेगा वीडियो लेकिन काफी इंफॉर्मेटिव रहने वाला है बट इससे पहले शुरुआत करें लेट में इंट्रूस मैसल्फ और थोस अफ यू वहां मेटिंग मी फॉर्स ताइम मैं नेम इस अंकित गोयल आ गॉत आल इंडिया रंक वन ट्वाइस इन अब मेरे बारे में ये सारी बाते बहुत से बचे जानते हैं लेकिन बचों मैं कहता हूं सबसे इंपॉर्टन बात क्या है सबसे इंपॉर्टन बात ये जो हमारी अनकैडमी टीम है क्रियेटरिक्स टीम है ये बहुत ज़ादा हार्ड वरकिंग टीम है और हमेशा एक लक्ष एक गोल के साथ काम करती है कि अपने बच्चों को हमें एनेबल करना है हमें ये मेक्शोर करना है जो हमारे स्टूडेंट् अनकैडमी अप इंस्टॉल करना है और वहाँ पे भी हमारे फ्री इनिशेटिव का हिस्सा बनना है बस उन्हें अनलॉक करना पड़ेगा और इसके अलावा देखो यार ये मेरी सारी स्पेशल क्लासिस का लिंक है अगर यहाँ पे आप जाएंगे तो अपकमिंग में आपको आगे आने वाली स्पेशल क्लासिस मिलेंगी और बिटा जो अलरेडी हो चुकी हैं वो भी आपको ना अलग-अलग फोल्डर्स के अंदर मिल जाने वाली हैं जैसे PSU के question, CTQ, gate previous year, practice session, marathon session सब चीजें आपको यहाँ पे मिल जाएंगे आप इस content को enjoy करो सीखो और फिर exam में मचा डालो ठीक है चल तो आते हैं भई आज के topic पे road पे लगी lights किस type से काम करती हैं अब इसके अंदर बिटा सबसे पहली होती है passive lighting जिसे कहत है road stud passive का मतलब यह होता है यह अपनी खुद की light generate नहीं करती है बलकि यह क्या है यह सिर्फ एक reflector है इस type की light आप देखते हो ना मैंने तो यार बच्पन में पता है कब देखी थी यह साइकलों में लगवाते तो उस समय पे cycle का बहुत जमाना था तो cycle में पीछे की तरफ लगवा ले थे यह क्या होता है यह simply एक reflector होता है इस पे जब अपनी light कोई डालता है तो यह reflect करता है उस light को तो इससे क्या होता है ना देखो cycle में क्यों लगवाते थे मान लो अगर रात को हम cycle चला रहे हैं सामने से कोई गाड़ी आ रही है कोई बाइक आ रही है तो बाइ में road की boundaries mark करने के लिए या road अगर कहीं पे turn ले रही है तो आप कैसे बताओगे vehicle को आप बताओगे in terms of these lights तो जब यहाँ पे अंधेरे में बिटा कोई भी vehicle अपनी lights on करके headlights on करके चलता है वो headlight इस reflector पे पढ़ती है तो यह उस light को reflect करता है और जब यह उस light को reflect करता है then it glows और जब यह glow करता है तो vehicle को पता चल जाता है अच्छा भई यहाँ से road में turn लेना है यह road सीधी नहीं जाएगी तो again it can avoid an accident लेकिन आपने आजकल देखा होगा एक और type की light होती है जो कि reflector नहीं होती बलकि वो actually light blink कर रही होती है वो actually light जल रही होती है वो होती है active lighting active lighting के उपर क्या होता है बेटा solar panel होता है तो solar panel क्या करता है पूरे दिन में sunlight से आने वाली energy को store कर लेता है और इसके अंदर जो रखी होती है battery उसे charge कर देता है तो solar panel इस battery को charge कर देता है अब इसके अंदर battery से जुड़ी होती है LED जो जुड़ी होती है न वो रात के time में automatically glow करेगी महाँ पे control circuit आप लगा दोगे जो कि ये detect करेगा कि अचा ठीक है अब अंधीरा है तो यानि कि now it's the time to light up the LED तो LED को जला देता है किसकी मदद से एक battery और एक circuit की मदद से तो ये actually अपनी खुद की light पैदा करती है by means of solar cell और ये ज्यादा अच्छा है बेटा मान लो रात के time में किसी ने अपनी headlight on नहीं की कोई बिना headlight on के चला रहा है ठीक है तो उस case में क्या होगा ये जो passive lighting है ये reflection नहीं दे पाएगी और ये रास्ता नहीं बता पाएगी लेकिन ये जो active lighting है ये तब भी काम करेगी ये तब भी रास्ता बताएगी and that is why this active lighting is very very important ठीक है और कुछ ऐस इसे भी models हैं जिनके अंदर solar panel नहीं होता लेकिन फिर उनके अंदर wire लगी होती है wire उनको power deliver करती है by which light up the LED ठीक है और ये पूरे control procedure के लिए इसके अंदर एक circuit provided रहता है जो कि ये detect करता है कि battery को charge करना है या फिर LED को जलाके battery को discharge क्योंकि रात के time में आपको ये detect करना बहुत ज़रूरी है कि इस time पे natural lighting available नहीं है तो अब LED को on करने का समय आ चुका है तो बेटा अगली बार जब कभी road पे निकलोगे ना तो इस चीज़ को observe ज़रूर करना कि कहां पे passive lighting है और कहां पे active lighting है that will give you a great idea और हो सके तो रुक के check कर लेना अगर road खाली हो ऐसा मत करना चलती पास कहीं ऐसा area मिलता है तो do check it out कि कि किस तरह का construction है किस तरह से ये काम कर रही है तो ये curiosity ही बिटा आपको आगे लेके जा सकती है तो मिलेंगे इसी तरह से episode number 48 में किसी और concept के साथ तब तक बच्चों ऐसे ही मचाते रहो फोड़ते रहो let's crack it और जो बच्चे मेरे साथ power system तयार करना चाहते हैं मैं बता दूँ बिटा 8th of September 7 a.m. से मैं start कर रहा हूँ power system आपकी power system की journey मेरे साथ हो सकती है बस आपको क्या करना है unacademy join करना है और join करते समय है code लगा देना है अंकेट EAC जिससे आपको मिलेगा discount भी और आप आ जाओगे मेरी personal guidance में इसके बाद बिट description में given होगा इसमें enroll करो फोडो ताकि आपको मिले 100% तक scholarship और बिटा next Saturday होने वाला है unacademy का free test series में बार्क का full mock test 120 minute 100 question तो इसके लिए भी unacademy app पे register कर लो using the code अंकेट EAC ये मेरा unacademy profile है here you can send me messages this is my telegram channel जहां हम कराते हैं daily quizzes और वीडियो अच्छा लगा हो तो like share जरूर कर देना चैनल को subscribe कर लेना और वो bell icon दबा देना ताकि notification आता रहे आपको पता चल जाए जब जब मैं live आँ फिर मिलेंगे इसी तरह से एक और concept के साथ तब तक मचाते रहो फोडते रहो आग लगाते रहो let's crack it